cricket, जिसके दीवाने हर एक घर में आपको मिल जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि cricket भारत में इतना ज़्यादा खेला जाता है और वो भारत का खेल नहीं है। यह खेल एक ज़माने में फिरंगी लोगों द्वारा खेला जाता था और करीब पाँच सौ साल पहले इसका आविष्कार इंग्लैंड के विक्टोरियाई समाज में हुआ था। सतवीं सदी तक आते आते यह इतना लोकप्रिय हो चुका था कि cricket के दीवाने रविवार को चर्च न जाकर जो है cricket खेलने जाते थे, जिसके ज़रिए उन पर जो है जुर्माना लगता था। आज के कंपैरिजन में अठारहवीं सदी का cricket बहुत ही अलग है, क्योंकि पहले cricket खेलने के लिए ना तो स्टेडियम की ज़रूरत पड़ती थी, जिस मैदान में cricket होता था वो भी एक जैसा आकार नहीं रखता था, सेफ्टी के लिए कोई भी वहाँ पर जो है व्यवस्था नहीं होती थी। आज जो भी हमारे क्रिकेटर इस्तेमाल करते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होता था। और सबसे दिलचस्प बात कि जिस बैट से cricket खेला जाता था वह भी हमेशा की तरह ऐसा नहीं था, वो हॉकी स्टिक की तरह हुआ करता था। पहले बॉल हवा में नहीं फेंकी जाती थी, बल्कि जैसे बच्चे खेलते हैं तो लुढ़काकर ज़मीन पर फेंकी जाती थी। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको पता चले। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज इस लेक्चर में हम cricket में हुए बदलावों के बारे में कि अठारहवीं सदी, उन्नीसवीं सदी और बीसवीं सदी में cricket में क्या बदलाव आए, किस तरह से cricket का प्रसार स्टार्ट हुआ, क्योंकि cricket जैसे आज खेला जाता है, जैसे आज हर खिलाड़ी cricket का सेलिब्रिटी होता है, ऐसा पहले नहीं हुआ करता था। कैसे इंग्लैंड से उठकर यह पूरे देश में फैला और कैसे भारत में आज हर कोई cricket के बारे में बात करता है और हर कोई cricket की हर एक चीज़ के लिए खबर रखता है। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। करें अठारहवीं सदी के शुरुआत में किस तरीके से cricket का प्रचार हुआ, किस तरह से cricket में बदलाव हुए। तो cricket अठारहवीं सदी का पहला ऐसा खेल था जिसमें कायदे कानून तय हुए थे। cricket का सबसे पहला कानून सेवनटीन फोर्टी फोर में बनाया गया, जिसके चलते cricket में दो कप्तान हुआ करते थे, जिसमें जो भी प्रॉब्लम अगर खेल में होती थी तो वो दोनों कप्तान अपने आपसी परामर्श से उस समस्या का समाधान करते थे। और इस समय भी बैट और का साइज़ खिलाड़ी ही तय करता था, उसे किस तरह का बैट इस्तेमाल करना है खेल में यह खिलाड़ी पर डिपेंड करता था। वो जैसा चाहे, जिस आकार का चाहे बैट ले सकता था। अठारहवीं सदी में स्टंप बाईस इंच ऊंचे और गिल्लियाँ छः इंच की हुआ करती थी। बॉल के वज़न की बात करें तो वह पाँच से छः औंस की होती थी। और अगर अब बात करें इतिहास के उन महत्वपूर्ण तारीखों की कि जब cricket को पहचान मिलना शुरू हुई थी, सत्रह सौ साठ के दशक में दुनिया का पहला cricket क्लब हैम्बल्डन में बना था। और अगर बात करें कि भारत का पहला cricket क्लब कब बना था, वो बना था सेवनटीन नाइन्टी टू में। हालांकि भारत में cricket के जो सबूत हैं कि भारत में cricket कब से स्टार्ट हुआ था वो सेवनटीन ट्वेंटी वन में मिले हैं कि सेवनटीन ट्वेंटी वन से जो है cricket भारत में देखने को मिलना स्टार्ट हो गया था। उसके बाद सेवनटीन एटी सेवन में जाकर एम सी सी यानी मैरीलीबोन cricket क्लब की स्थापना हुई और दूसरे ही साल में एम सी सी ने खेलों के जो नियम है वो बदल दिए, उसमें काफ़ी सारे सुधार किए गए। सेवनटीन सिक्सटी और सेवेंटी सेवन के दशक में बॉल को हवा में फेंकने का चलन शुरू हो गया था। इससे स्पिन और स्विंग के लिए नए दरवाजे खुल गए, जिसका नतीजा यह हुआ कि मुड़े हुए बल्ले की जगह सीधे बल्ले ने ले ली थी इसके बाद से, और जो बॉल का वज़न था वो पौने छः औंस में बदल गया था। सेवनटीन सेवेंटी फोर में पहली बार लेग बिफोर का नियम लागू हुआ था। सेवनटीन एटी तक बड़े मैचों की अवधि तीन दिन की हो गई थी और इसी साल छः सीवन वाली बॉल भी अस्तित्व में आ गई थी। उस समय cricket सिर्फ उन्हीं देशों में सीमित रहा जो कभी ब्रिटिश साम्राज्य के अंग थे, यानी cricket ने उन्हीं देशों में जड़ें जमाई जहां अंग्रेज़ों ने शासन किया था या जहां अंग्रेज उसको अपना रहे थे। cricket की शुरुआत में Africa, Australia, New Zealand, West Indies जैसे देश में ही लोकप्रियता इसकी देखने को मिली, क्योंकि यहाँ पर जो गोरे बासिंदे थे वो इसको अपनाते थे या अपने शौक के लिए इसको खेला करते थे। या अगर दूसरी तरफ देखें तो गोरे मालिकों की नकल करने वाले जो लोग थे, जहाँ गोरे शासन किया करते थे वहाँ जो इस खेल की नकल करते थे, अपने मालिकों की जो नकल करते थे वो इसे खेला करते। जैसे कि भारत भारत भी उन देशों में शामिल है जिन्होंने गोरों को देखकर उनकी नकल करने की कोशिश की। उन्नीसवीं सदी में काफ़ी सारे बदलाव देखने को मिलते हैं, जैसे कि वाइड बॉल का नियम लागू होना और अठारह सौ अड़तालीस में रबड़ की खोज हो जाने के बाद सेफ्टी पर्पज़ से cricket में पैड, ग्लव्स और उनके हेलमेट वगैरह की जो है शुरुआत हो चुकी थी। बाउंड्री की शुरुआत भी इसी युग में हुई थी और सबसे अहम बात कि ओवर आर्म बॉलिंग को कानूनी ठहराया गया था। लेकिन cricket मैच की समय सीमा अभी भी तय नहीं हुई थी। खेल तब तक चलता रहता था जब तक एक टीम दूसरी टीम को दोबारा पूरी तरीके से हरा नहीं देती थी। और अगर बात करें कि उन्नीसवीं सदी में किस तरह का प्रचार cricket का हुआ, तो असली प्रचार जो होना शुरू शुरू हुआ था वो हुआ था उन्नीसवीं ही सदी में। और भारत में भी सबसे ज़्यादा प्रचार जो है cricket का हुआ था वो उन्नीसवीं सदी से होना शुरू हुआ था। अब चलिए पढ़ते हैं कि किस तरीके से ये शुरुआत हुई। तो हिंदुस्तानियों द्वारा cricket की शुरुआत का श्रेय जो है बम्बई के पारसियों के छोटे से समुदाय को जाता है, जो व्यापार के चलते सबसे पहले अंग्रेजों के संपर्क में आए और अठारह सौ अड़तालीस में पारसियों ने ही भारतीय समुदाय के रूप में पहला cricket क्लब बम्बई में बनाया था, जिसका नाम था ओरिएंटल cricket क्लब। जिनके वित्त पोषक यानी कि स्पॉन्सर जो थे वो एक पारसी व्यवसायी ही थे, यानी कि टाटा और वाडिया जैसे व्यवसायी इससे जुड़े थे। हालांकि गोरे प्रभुवर्ग ने इसका विरोध किया था और बॉम्बे जिमखाना क्लब भी cricket खेलने के लिए पारसियों को नहीं दिया गया था, जिसका परिणाम यह हुआ कि पारसियों ने cricket खेलने के लिए खुद का जिमखाना बनाया। अब जब से पारसी जिमखाना बना था तो दूसरे भारतीयों ने भी धर्म के आधार पर क्लब बनाना शुरू कर दिया था। उन्नीसवीं सदी के अंत तक आते आते कई हिंदुस्तानी संस्थाएं बनना शुरू हो गई थी। उस समय की जो सरकार थी वो भी जो है सामुदायिक संस्थाओं को फ़ौरन मान्यता दे देती थी। वो भी चाहती थी कि जो है धर्म के नाम पर ये चीज़ें बढ़ जाएं, क्योंकि उनकी नीति ही यही थी कि फूट डालो और राज करो। बात करते हैं उन्नीसवीं सदी की, तो उस समय cricket टूर्नामेंट में जो टीम डिसाइडेड होती थी वो क्षेत्र के हिसाब से नहीं होती थी।
बल्कि धार्मिक समुदाय की तर्ज पर बनती थी। इस टूर्नामेंट को शुरू में जो है चतुष्कोणीय कहा गया, जिसमें चार टीमें होती थीं, जैसे कि यूरोपीय, पारसी, हिंदू और मुस्लिम। बाद में इसको जो है पांच कोणीय भी कहा गया और जो एक टीम जुड़ी थी वो थी the rest, यानी कि बचे कुचे जितने भी समुदाय थे उनको इसमें जोड़ लिया गया था। उन्नीस सौ तीस और चालीस के दशक तक आते आते पत्रकारों, क्रिकेटर और राजनेताओं और सबसे बड़े राजनेता का नाम शामिल है वो है महात्मा गांधी का, जिनके हिसाब से जो है यह टीमें समुदाय के लोगों को उन पर बांटने वाली होती थी, यानी कि समुदाय के आधार पर लोगों को बांटती थी। इस चीज़ की वह निंदा करते थे। इसके विपरीत उन्होंने जो है क्षेत्र आधारित नेशनल cricket चैंपियनशिप का जो है आयोजन किया। हालांकि पांच कोनी टूर्नामेंट की जगह लेने के लिए इसे आज़ादी तक इंतज़ार करना पड़ा था। अब बारी आती है एक दिवसीय मैच की, जो कि इंग्लैंड व ऑस्ट्रेलिया के बीच पहली बार नाइनटीन सेवेंटी वन में खेला गया था, जो कि इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ था कि नाइनटीन सेवेंटी फाइव में पहला वर्ल्ड कप हुआ और सक्सेसफुल रहा था। हालांकि आज के समय में भी वनडे cricket मैच बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय है। कौन सी टीम क्या खेल, किस तरफ से खेल रही है, कौन कौन से लोग शामिल है, इन सब की जानकारी आज घर में बैठे हर एक इंसान को होती है। फिर समय आया नाइनटीन सेवेंटी सेवन का, जिसमें cricket टेस्ट मैचों की जो है सौवीं जयंती मनाई जा रही थी और इसी समय cricket में सबसे ज़्यादा बदलाव देखने को मिला। और इस बदलाव का कारण कोई भी क्रिकेटर या cricket प्लेयर नहीं था, बल्कि एक बिजनेसमैन था। कैरी पैकर नामक ऑस्ट्रेलियाई टेलीविज़न मुगल ने cricket के प्रसारण की बाजारी संभावनाओं को भांप कर दुनिया के इक्यावन बेहतरीन खिलाड़ियों को उनके बोर्ड की मर्जी के खिलाफ अनुबंध पर ले लिया और दो सालों तक वर्ल्ड सीरीज cricket के नाम से समांतर गैर अधिकृत टेस्ट व एक दिवसीय खेलों का आयोजन किया। पैकर का जो ये सर्कस है उस समय इसी को यही कहा जाता था। दो सालों के बाद जो है पैक हो गया, यानी कि टेलीविज़न दर्शकों को लुभाने के लिए इससे ज़्यादा जो है अच्छी चीज़ नहीं हो सकती थी। इससे खेल का रंग ढंग ही बदल गया था। रंगीन वर्जी, हिफाजती हेलमेट, क्षेत्र रक्षण की पाबंदियां, रोशनी जलाकर रात को cricket खेलना आदि कुछ ऐसी चीज़ें जो पैकर के बाद cricket के स्थायी हिस्सा बन गई थी। सबसे अहम बात, पैकर ने जाहिर कर दिया था कि cricket का बाजार है और इसे बेचकर बहुत पैसा कमाया जा सकता है। टेलीविज़न कंपनियों को टेलीविज़न प्रसारण का अधिकार बेचकर cricket बोर्ड अमीर हो गया था। टेलीविज़न कंपनियों ने विज्ञापन समय व्यावसायिक कंपनियों को बेचे, जिन्हें इतना बड़ा दर्शक समूह और कहाँ मिलता। निरंतर टीवी कवरेज के बाद क्रिकेटर सेलिब्रिटी बन गए और उन्हें अपने cricket बोर्ड से ज़्यादा वेतन मिलने लगा। पर उससे भी बड़ी कमाई के साधन टायर से लेकर कोला तक के टीवी विज्ञापन को मिल रहे थे। इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है। हमने अपनी वीडियो में पढ़ा है कि अठारहवीं सदी, उन्नीसवीं सदी और बीसवीं सदी तक cricket में क्या बदलाव आए, किस तरह से cricket का प्रसार शुरू हुआ था, किस तरह से क्रिकेटर्स प्लेयर्स की जो है ज़िंदगियां बदली cricket ने। तो इस लेक्चर को ख़त्म करते हुए thank you so much for watching. अगर आप नए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।